ऐसे ही का तमाम ये तंबो दीवार है, कैसा ही रंगो रूप है, पैसा ही माल है।
नमस्कार, मैं हूँ शुभम शंखधर। आप देख रहे हैं Money9। दिन की सबसे बड़ी, सबसे जरूरी खबरों को समेटे तैयार है मनी सेंट्रल। मेरे साथ स्टूडियो में Money9 के एडिटर Anshuman Tiwari जी आ गए हैं। सर, बहुत स्वागत है आपका। आज की दिन की सबसे बड़ी खबर कौन सी है?
शुभ मनी सेंट्रल में आपका भी स्वागत है और सारे दर्शकों का स्वागत है। अब आज के दिन की सबसे बड़ी खबर और सबसे महत्वपूर्ण खबर G7 देशों की बैठक से आ, आ रही है। G7 देशों ने जिस तरह से रूस के तेल पर एक नए किस्म का प्रतिबंध लगाने की तैयारी की है, उसके बड़े व्यापक और गहरे असर होने वाले हैं, खासतौर पर भारतीय अर्थव्यवस्था और भारत और चीन की अर्थव्यवस्थाओं पर। हम समझने की कोशिश करेंगे कि वस्तुतः ये है क्या और ये नए नए प्रतिबंध से दुनिया के तेल बाजार में किस तरीके की उथल-पुथल होगी और वो आपकी और हमारी जेब तक कैसे आएगी। और इसके साथ हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि भारत की सरकार अब रुपए की गिरावट को देखते हुए आयात को लेकर क्यों परेशान है, इंपोर्ट्स को लेकर क्यों परेशान है। लेकिन खबरें इतनी ही नहीं हैं, और भी हैं। शुभम आपको बताएँगे कि हम और किन खबरों पर भी चर्चा करने वाले हैं।
बिल्कुल, शुरुआत कहाँ से होगी, शो कैसे कैसे आगे बढ़ेगा, इसके लिए देखते हैं ऑन द शो। सबसे पहले बात होगी रूस पर G7 की नए वार की, क्या तैयारी हो रही है ये हम जानेंगे। चीन को टक्कर देने की तैयारी में G7 देश कैसे टक्कर देंगे, क्या प्रोजेक्ट है, इस पर बातचीत होगी। सरकारी बैंकों के निजीकरण की नई तैयारी, रिकॉर्ड स्तर पर पहुँचा Credit Card से खर्च, लौट रहे हैं Bank FD के अच्छे दिन, और डूबते Pakistan को मिला IMF का सहारा। कितना बड़ा सहारा है, Pakistan को क्या उबार पाएगा, क्या उसके कॉम्प्लिकेशंस होंगे, ये सारी चीजें हम अंशुमान जी से आज समझेंगे। लेकिन शुरुआत रूस से। कच्चे तेल और नेचुरल गैस की बढ़ी हुई कीमतों से रूस को हो रही कमाई पर चोट पहुँचाने की तैयारी में G7 देशों ने एक नई योजना बनाई है। G7 देश रूस से सप्लाई होने वाले तेल के भाव की कैपिंग का प्लान बना रहे हैं। कैपिंग मतलब कि एक अधिकतम भाव तय करने का प्लान बन रहा है कि इससे ज्यादा पर रूस तेल नहीं बेच पाएगा। ऐसा क्यों? ताकि रूस को आर्थिक तौर पर चोट पहुंचाई जा सके। दरअसल रूस और यूक्रेन के बीच युद्ध की वजह से वैश्विक बाजार में कच्चे तेल की कीमतों में लगातार तेजी बनी हुई है और इसका फायदा रूस को मिल रहा है क्योंकि रूस तेल का बड़ा निर्यातक देश है। सर, तेल के भाव पर कैपिंग का मतलब क्या है, ये कैसे की जाएगी, क्या पूरी योजना है?
ये मुझे लगता है कि अगर ये योजना लागू होती है और दुनिया के देश इसे सहमत होकर लागू कर पाते हैं तो ये अपने तरीके का प्रतिबंध का एक बिल्कुल नया तरीका होगा और इसे हमें समझना होगा क्योंकि इसका सीधा असर भारत की अर्थव्यवस्था पर भी होगा और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी पहले, पहली बार इस तरीके के प्रतिबंध हमारे सामने आएँगे। रूस करीब करीब ग्यारह, ग्यारह मिलियन बैरल पर डे के हिसाब से तेल का उत्पादन करता है, जिसमें से आधा फिफ्टी परसेंट या सिक्सटी परसेंट रूस का तेल अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में बिकता है। हाल के दिनों में युद्ध के बाद, इतने सारे प्रतिबंधों के बाद भी पुतिन अपनी आक्रामकता जारी रखे हुए हैं। जब हम इसको रिकॉर्ड कर रहे हैं तो खार्किव पर एक बड़े हमले की खबर है। पुतिन के की जो पूरी वार मशीन है, ये माना जा रहा है, उसे ये तेल का निर्यात ही फिनांस कर रहा है।
पुतिन डिस्काउंट पर भी तेल बेच रहे हैं, लेकिन उसके बाद भी अंतर्राष्ट्रीय बाजार में चूंकि कीमतें ऊंची हैं, इसलिए बहुत बड़ा हिस्सा पुतिन को तेल और गैस की बिक्री से आ रहा है। करीब 300 बिलियन डॉलर के आसपास की आ, की राशि इस साल मिलने की संभावना है रूस की अर्थव्यवस्था को, जबकि रूस के ऊपर चारों तरफ से प्रतिबंध लगे हुए हैं। इसे रोकने के लिए अब G7 देश रूस के तेल की एक की कीमत तय करने पर तैयार हुए हैं और वो रूस के तेल की कीमत की कैपिंग का मतलब है कि रूस का तेल न्यूनतम इतनी कीमत पर बेचा जाएगा। यानी रूस की के तेल की कीमत क्या 10 डॉलर हो सकती है, 15 डॉलर हो सकती है, 20 डॉलर हो सकती है, अभी तय नहीं की गई, पर वह कैपिंग के लिए दुनिया के देशों में एक सहमति बनाई जाएगी। यानी उस स्तर पर रूस को तेल बेचने के लिए मजबूर किया जाएगा जिसका जिससे उसकी अर्थव्यवस्था को नुकसान हो सके, उसे जो पैसा मिल रहा है अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल की तेजी का, उससे उसका लाभ उसे नहीं मिल सके। हम Money Central में इस बात पर चर्चा कर चुके हैं कि दुनिया में जब भी तेल उत्पादन की लागत की बात आती है, रूस दुनिया का सबसे सस्ता कच्चा तेल उत्पादित करने वाला देश है। करीब 45 से 40 डॉलर पर बैरल के आसपास के तेल तेल की लागत पर भी रूस को लाभ होता है। अब ये अपने आप में एक कॉम्प्लिकेटेड और कठिन और जटिल प्रक्रिया है। इसे लागू करने के तरीके कई तरीके के हैं जिनके जिन्हें लेकर G7 के देशों के बाहर आ, उनके अधिकारियों के बीच में और उनके पूरी मशीनरी के बीच में विचार हुआ है। और इसे लागू कैसे किया जाएगा ये सबसे दिलचस्प बात है जो समझना हमारे लिए जरूरी है।
जरूरी है सर, कैसे तरीका क्या होगा? और मैं असर समझूं उससे पहले मैं तरीका ही जानना चाहूंगा कि अगर किसी देश को ये कहा जाएगा कि आप सस्ते में तेल बेचिए, वो क्यों बेचेगा?
हाँ,
और उसके पास अगर ऐसे देश हैं जो ज़्यादा में खरीदने को तैयार हैं तो पहले वो उनको बेचेगा, तो ये काम कैसे करेगी पूरी प्रक्रिया?
हाँ, अब यहां से रूस के तेल पर प्रतिबंधों का का एक पूरा दौर बदलता है। पहली चीज तो यह कि इस फैसले के साथ G7 देश ये मान रहे हैं कि रूस के तेल को बाजार में आने से रोका नहीं जाएगा। पहली चीज आप ये समझिए, जिस बात की संभावना पहले ही दिखाई दे रही थी कि रूस का तेल पूरी तरह बाजार में आएगा आएगा आने से रोका जाएगा, वैसा नहीं होगा, क्योंकि उन्हें लग रहा है कि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में और कोई दूसरा देश इतना तेल नहीं भेज सकता है, नहीं पहुंचा सकता है जितने जितना तेल रूस से मिलेगा, और जो ग्यारह मिलियन बैरल पर डे के आसपास का, का शॉर्टफॉल है इसे कोई पूरा नहीं कर सकता।
नहीं होगा,
तो पहली चीज तो यह सैद्धांतिक रूप से सहमति कि रूस का तेल बाजार में आने दिया जाए। दूसरी बात यह कि रूस का तेल लेकिन उस कीमत पर ना आने दिया जाए जिससे कि रूस को फायदा हो और वो इस तरीके की आक्रामकता जो यूक्रेन पर हमला कर रहा है या बाकी बाल्टिक के देशों को धमका रहा है हमले के लिए, उस वार एफर्ट को फिनांस करने लायक पैसा ना दिया जाए। इसलिए यह कैपिंग का प्रस्ताव आया है। इसे लागू करने के तीन तरीके हैं जिन तीन तरीकों पर विचार हुआ है। पहली चीज तो यह है कि दुनिया भर की जितनी शिपिंग लाइंस हैं जो बाल्ट जो रूस के अलग अलग हिस्सों से, चाहे वो बाल्टिक सागर के साइड से तेल लेकर निकलती हों या ब्लैक सी की तरफ से तेल लेकर निकलती हों, ये जिस अंतर्राष्ट्रीय सिस्टम से जाती हैं और पूरा शिपिंग नेटवर्क जिस सिस्टम का हिस्सा है, उस शिपिंग नेटवर्क को इस बात के लिए बाध्य किया जाएगा कि इस कीमत से ऊपर के तेल की इनवाइस को मंजूरी नहीं दी जाए, यानी वो कैरी नहीं किया जाएगा।
नहीं दी जाए,
यानी कोई शिपर जो जो रूस का तेल अपलोड करने जाएगा और अगर उसकी इनवाइस जो भी कैपिंग तय की जाए, मान लीजिए 20 डॉलर पर बैरल की कैपिंग तय की जाए, उससे महंगा तेल होगा तो वो नहीं लेगा, क्योंकि वो इनवाइस में कोट करना पड़ता है शिपर को कि किस प्राइस का, का तेल आ रहा है।
नहीं लगे। आपने तेल लिया
एक चीज। दूसरा महत्व, दूसरी चीज ये कि इस पूरे प्रतिबंध को लागू करने के लिए यूरोपियन समुदाय के बाकी 27 देशों को और दुनिया के अन्य देशों को, को साथ में शामिल करना होगा। खासतौर से ब्रिटेन का इसमें शामिल होना बहुत जरूरी है, क्योंकि ब्रिटेन में दुनिया का शिपिंग, फिनांस और इंश्योरेंस का, का नेट का सेटअप है। इंश्योरेंस कंपनियां इस बात की गारंटी देंगी कि इस तेल पर वो कैपिंग है जिस कैपिंग का तेल कैरी किया जा रहा है, क्योंकि शिपर्स को बाद में अपने इंश्योरेंस लेने पड़ते हैं बैक एंड में। दूसरी चीज, तीसरी चीज ये कि वो जब तेल आएगा तो दुनिया के जो इंपोर्ट रिफाइनर्स हैं उन्हें भी ये गारंटी देनी पड़ेगी कि उन्होंने ये तेल उस कैपिंग प्राइस पर खरीदा है।
खरीदा है,
सुनने में ये स्कीम अच्छी लगती है, बड़ी लगती है, पर जटिल और कॉम्प्लिकेटेड है। इसे लागू करा पाना मुश्किल और, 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 और डिफिकल्ट इसलिए होगा दुनिया के देशों के लिए कि इसके लिए जो मैकेनिज्म बनाने की जरूरत है उसमें तीन चार बड़े पार्टनर होंगे, बैंकर बड़े पार्टनर होंगे, एक्सपोर्ट करने वाले एजेंट बड़े पार्टनर होंगे जो तेल की खरीद फरोख्त करते हैं, और शिपिंग कंपनियां और इंश्योरेंस बड़े पार्टनर होंगे। लेकिन अगर ये प्रक्रिया या ये, ये चीज़ लागू हो गई तो रूस इस बात के लिए बाध्य होगा कि वो तेल तो बेचेगा, दुनिया के बाजार में रूस के तेल की सप्लाई तो होगी, आपूर्ति कम नहीं होगी, लेकिन रूस को उस तेल से मिलने वाला फायदा जो, जो रूस को, को लाभ मिल रहा है अपनी युद्ध व्यवस्था को चलाए रखने के लिए, वो नहीं मिलेगा। इससे दो निशाने, निशानों की कोशिश है। एक, रूस की अर्थव्यवस्था को चोक किया जाए क्योंकि युद्ध के लिए तैयार नहीं, और आज G7 देशों के जैसे आ, बयान आए हमने देखे, चाहे वो अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन का हो या ब्रिटेन के, के प्रधानमंत्री का हो या यूरोप के देशों का हो। और दूसरा ये कि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में रूस के में कीमतों को इतना न बढ़ने दिया जाए जिससे भी कीमतें 120 125 डॉलर पर बैरल के आसपास पहुंच जाएं, यानी रूस का तेल बाजार में आता रहे पर वो रूस को फायदा ना दे।
फायदा ना दे।
अब ये कैसे रूस को इस पर सहम, रूस क्या इसे मानेगा, रूस इसको तोड़ने की कैसे कोशिश करेगा, कौन से ऐसे रास्ते निकाले जाएंगे जहां से तेल को बेचा जाए, ये एक बात दिलचस्प बात। पर ये योजना, इस योजना में कई, में कई सारे सारे महत्वपूर्ण पहलू जुड़े हुए हैं जो अंतर्राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था को प्रभावित करेंगे।
सर, दो चीजें यहाँ मैं और समझना चाहूंगा। एक तो तेल के बाजार पर ये कैसे असर डालेगा, और दूसरा भारत जैसी अर्थव्यवस्था को अगर हम अपने नजरिए से, अपने चश्मे से इस पूरी घटना को देखें तो भारत जैसी अर्थव्यवस्था के लिए, अन्य अर्थव्यवस्थाओं के लिए इसके क्या मतलब होंगे?
भारत के लिए अच्छी खबर है, भारत और चीन जैसी अर्थव्यवस्थाओं के लिए इससे अच्छी खबर नहीं हो सकती, क्योंकि रूस का तेल अभी जिस कीमत पर वो खरीद रहे हैं वो सत्तर बहत्तर डॉलर पर बैरल के आसपास है। स्वाभाविक सी बात है कि रूस को उस पर लगभग दोगुना प्राइस मिल रहा है, जबकि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में रूस में तेल की कीमत एक सौ बारह, एक सौ तेरह डॉलर पर बैरल के आसपास है। तो अगर उससे नीचे कीमत लाई जाती है, यानी रूस की जो उत्पादन लागत है उससे नीचे लाई जाती है, पैंतालीस से, से चाल से तीस पे पैंतीस पे लाई जाती है, तो भारत जैसी अर्थव्यवस्थाओं को सस्ता तेल और सस्ता तेल मिलने की संभावना बनेगी, आप और ज्यादा सस्ता तेल खरीद पाएंगे। भारत की और चीन की अर्थव्यवस्थाओं के लिए इसका लाभ जरूरी है। दूसरी चीज ये कि ये नीति क्यों अगर सफलता से लागू हुई तो लागू हो सकती है, क्योंकि अगर एक बार रूस के तेल का प्राइस बेंचमार्क दुनिया में तय कर दिया गया तो फिर दुनिया का कोई देश उससे महँगा नहीं खरीदेगा।
बिल्कुल।
फोर्स होगा तो भारत अभी बहत्तर में खरीद रहा है, मान लीजिए कैपिंग आ जाती तो उसे तीस पैंतीस में मिलेगा। तो अगर आप भारत के नज़रिए से देखें तो सस्ता तेल, भारत में तेल की कीमतों में कमी और इसके लाभ बहुत सारे दूसरे आयाम खुल जाते हैं। लेकिन इसका दूसरा पहलू यह है कि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में इस रास्ते से रूस कितना तेल देने को तैयार होगा, इस बात पर निर्भर होगा कि बाजार में सप्लाई कितनी है। मान लीजिए रूस ने कहा कि हम इस सस्ते वाले, इस कैपिंग वाले रास्ते से 11 मिलियन बैरल के बजाय 3 या 4 मिलियन बैरल तेल ही बाजार में डालेंगे, तो बाजार में डिमांड सप्लाई का मिसमैच रहेगा। और इसलिए आज हमने देखा शुभम की कच्चे तेल की कीमतों में कोई बहुत बड़ा बदलाव इसके बाद हमें नहीं दिखाई दिया।
नहीं दिखा, बिल्कुल।
मतलब यह फैसला G7 का इतना बड़ा फैसला था, इतना अपने तरीके का पहला फैसला था, लेकिन अगर अभी हम क्रूड की, ब्रेंट की कीमत देख रहे हैं तो एक सौ सोलह, एक सौ, एक सौ सोलह, एक सौ सत्रह डॉलर के आसपास है।
117 डॉलर के करीब
तो ओपेक देश और कच्चे तेल का बाजार भी इस बड़े फैसले को पचाने की, समझने की कोशिश कर रहा है। इससे अभी ये अंदाज लगाना मुश्किल हो रहा है कि बाजार में रूस के तेल की आपूर्ति कम होगी, बढ़ेगी या उसी स्तर पर बनी रहेगी, और इससे जो तय होगा उससे अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल की कीमतें प्रभावित होंगी।
प्रभावित होंगी, बिल्कुल। अगली खबर भी G7 से है। चीन के बेल्ट रोड परियोजना को टक्कर देने के लिए G7 देशों ने 600 अरब डॉलर का नया प्लान तैयार किया। इस योजना को partnership for global infrastructure and investment यानी PGII नाम दिया गया है। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन का कहना है कि इस परियोजना में निवेश करने वालों को बेहतर रिटर्न मिलेगा। G7 बैठक में चीन की बेल्ट रोड परियोजना जो है इसकी निंदा की गई और दुनिया के कई देशों को माना गया कि वो कर्ज देकर अपने जाल में फंसा रहा है। G7 की PGII परियोजना का मकसद गरीब देशों में इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट को फंड करना है। सर, आगे की बात समझें, ये परियोजना का क्या असर होगा, उससे पहले यही जानना चाहेंगे कि चीन की ये जो बेल्ट रोड परियोजना है जिसकी निंदा की जा रही है, ये क्या है?
करीब करीब एक ट्रिलियन डॉलर के आसपास के खर्च की ये परियोजना थी चीन की, जिससे जो दुनिया के 60 देशों को को आपस में जोड़ती थी, जहां पर पर इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना, पावर सिस्टम्स को को बेटर करना, मेट्रो बनाना बनाना बहुत सारी सुविधाएं शामिल थी। और चीन चूंकि अपने पुराने ट्रेड रूट से सिल्क रूट के आसपास और उससे जुड़े हुए और उसके और उपमार्गों पर जुड़े हुए जो देश थे उन्हें इस परियोजना में शामिल कर रहा था। तो ये एक बड़ी परियोजना थी जो एशिया, अफ्रीका और यूरोप को जोड़ती थी। लंबे समय से G7 देशों की तरफ से, खासतौर पर अमेरिका के नेतृत्व में इस तरीके की योजना की संभावना कोशिश सोची जा रही थी, ज़रूरत की जा रही थी कि अंतर्राष्ट्रीय मंच पर एक ऐसा ही इनिशिएटिव या इसी तरीके का इनिशिएटिव आए जो कि चीन के इस बेल्ट रोड इनिशिएटिव को टारगेट कर सके। तो अगर आप एक ट्रिलियन डॉलर के हिसाब से देखें तो ये 600 बिलियन डॉलर का का पूरा इनिशिएटिव है। इस इनिशिएटिव में आ, America, Canada, Germany, Italy, Japan और यूरोपियन यूनियन एक साथ आए हैं और ये उन्हीं बाजारों में, उन्हीं देशों में इंफ्रास्ट्रक्चर से जुड़े और बहुत सारी बहुत सारे सारे आयाम हैं इस परियोजना के, इस बड़े इनिशिएटिव के। इन देशों को मदद करेंगे ताकि उनकी अर्थव्यवस्थाएँ बेहतर हो सकें। कोशिश यह है कि वो चीन के ट्रैप में जाने से या चीन की सहायता लेने के बजाय ये जो नया initiative partnership for global infrastructure and investment PGII है, इसका वो हिस्सा बने। इसमें करीब करीब 200 बिलियन डॉलर का ग्रांट फंड और प्राइवेट इन्वेस्टमेंट अमेरिका लेकर आ रहा है।
सर, अब ये जो नया प्रोजेक्ट है पीजीआई, ये कैसे इससे अलग है और आ, इसके क्या फ़ायदे होंगे या कैसे काम करेगा ये फंड?
व्हाइट हाउस ने विस्तृत काफ़ी लंबी प्रेस रिलीज जारी की है और बहुत लंबा बयान जारी किया है जिसमें इसके बहुत सारे आयाम बताए गए हैं। इस भारत के संदर्भ में भारत, इंडोनेशिया, सेनेगल, इसमें अफ्रीका के देशों को भी शामिल किया गया, इसमें यूरोप के देश भी शामिल हैं, उसमें साउथ ईस्ट एशिया के देश भी शामिल हैं। तो इसकी सारी परियोजनाएं सबके लिए नहीं है, पर इसके तीन चार बड़े कंपोनेंट हैं। एक सबसे एक बहुत बड़ा कंपोनेंट एनर्जी को लेकर है, एनर्जी ट्रांसफॉर्मेशन को लेकर है, ऊर्जा के, के नए नई क्षमताएं, नई तकनीकें विकसित करने में निवेश करना, हेल्थ और न्यूट्रिशन को लेकर इसका एक बड़ा हिस्सा है और कुछ बड़े हिस्से इंफ्रास्ट्रक्चर से जुड़े हुए हैं। एक परियोजना इसमें महत्वपूर्ण है जिसका सीधे भारत को लाभ आ, मिलने की संभावना है। वो परियोजना है आ, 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 अमेरिका की एक टेलीकॉम कम्युनिकेशन कंपनी है सबकॉन, जो उसे ये कॉन्ट्रैक्ट दिया जाएगा पीजीआई के तहत, करीब 600 मिलियन डॉलर का कॉन्ट्रैक्ट होगा। ये South East Asia, Middle East और वेस्टर्न यूरोप को जोड़ने वाली छह सबमरीन टेलीकम्युनिकेशन केबल का एक नेटवर्क बनाएगी, एक जो सबमरीन समुद्र के भीतर जाने वाली वाली टेलीकम्युनिकेशन केबल होंगी। ये सिंगापुर से फ्रांस तक फैला होगा नेटवर्क, सिंगापुर को फ्रांस से जोड़ेगा और ये इजिप्ट और हॉर्न ऑफ अफ्रीका से होते हुए जाएगा।
ओके,
इसमें करीब 17,000 किलोमीटर के आसपास का नेटवर्क है और इसके आसपास जितने भी देश इस हिस्से में आते हैं उन्हें उनके लिए सीमलेस टेलीकॉम नेटवर्क मिलेगा। ये सबसे बड़ी परियोजना है जो शायद भारत को सीधे मदद करेगी। इसके अलावा भी कुछ और भी चीज़ें हैं, अब इसके डिटेल से अलग अलग देशों के संदर्भ में आएंगे तो हमें पता चलेगा।
मदद करेगी,
लेकिन इसके साथ दुनिया की बिसात पर G7 देशों ने चीन को चेक करने के लिए या चीन के के बड़े जो इंपीरियलिस्टिक इनिशिएटिव्स हैं या मोटिव्स हैं जहां पर वो बड़ा पैसा लेकर दुनिया के बाद के देशों में निवेश कर रहा है, उसका सामना करने के लिए के लिए अपने आप को खड़ा कर दिया है। और ये लगभग शुभम वैसा ही है जैसा कि हमने 1948 में मार्शल प्लान देखा था, जब सेकेंड वर्ल्ड वार के बाद यूरोप पूरी तरह तबाह हो गया था और अमेरिका ने करीब करीब 15 बिलियन डॉलर का, उस समय 15 बिलियन डॉलर डॉलर का मार्शल प्लान डिक्लेयर किया था।
प्लान तैयार किया था,
अगर उस हिसाब से देखें तो उस समय के मार्शल प्लान आज की आज की वैल्यू में उसकी कीमत करीब 121 से 120 बिलियन डॉलर के आसपास होगी। उसकी वो अकेला अमेरिका का प्लान था। अब इस प्लान में यूरोपियन यूनियन, कनाडा, जापान जैसे देश भी शामिल हैं।
शामिल है, बिल्कुल। तो ये थी G7 पर हमारी कवरेज। आगे बढ़ते हैं। सरकारी बैंकों के निजीकरण को बढ़ावा देने के लिए सरकार संसद के मानसून सत्र में बिल पेश कर सकती है। इस बिल के जरिए जिन बैंकों का निजीकरण होना है उनमें सरकार अपनी 100% हिस्सेदारी बेच सकती है। मौजूदा नियम के तहत सरकारी बैंक में सरकार अधिकतम उनचास फीसद हिस्सेदारी ही बेच सकती है। सर, क्या बैंकिंग निजीकरण का एजेंडा वापस सरकार के एजेंडे में आ रहा है?
ये समाचार जो आज छपा है काफ़ी महत्वाकांक्षी भी लगता है, क्योंकि हमने बैंकिंग निजीकरण पर बजट के बाद हम लोगों ने Money Central ने बताया था कि सरकार इससे पीछे हट रही है निजीकरण की सारी परियोजनाओं से। बैंकिंग निजीकरण को लेकर, बैंकों को निजी क्षेत्र को देने को लेकर पिछले सात आठ सालों में में बहुत आगे नहीं बढ़ा गया है। काफ़ी सारे असमंजस रहे हैं, विरोध रहे हैं, सरकार तय नहीं कर पाई है, लेकिन एक बार फिर ये प्रयास किया जा रहा है। इस प्रयास के पीछे दो वजह दिखाई दे सकती हैं। एक तो ये कि शेयर बाजार के सेंटीमेंट को थोड़ा बूस्ट किया जाए, क्योंकि कोई बड़ा रिफॉर्म एजेंडा सरकार के पास मेज पर इस समय नहीं है, तो बैंकिंग क्षेत्र में सुधारों की बात नए सिरे से शुरू की जाए और शायद इस पर सहमति बनती दिखाई दे।
नहीं है अभी।
पर जो प्रस्ताव के, के, के संकेत हमें मिल रहे हैं उस हिसाब से पहली बार ऐसा आया है, सर, ये प्रस्ताव रिपोर्ट हुआ है, इस हिसाब से सरकार पूरी तरह से सरकारी बैंकों से बाहर निकलना चाहती है। इसमें वो बैंक शायद शामिल नहीं होंगे जिन्हें स्ट्रक्चरली इंपॉर्टेंट घोषित किया जा चुका है।
घोषित किया जाए।
पहले रिजर्व बैंक ने एक लिस्ट जारी की थी, उसमें तीन चार बड़े बैंक हैं। दूसरी चीज़, इस प्रस्ताव का एक हिस्सा यह भी है कि रिजर्व बैंक को ओनरशिप देने पर विचार किया जा सकता है, नहीं रिजर्व बैंक इन सरकारी बैंकों में ओनरशिप ले सके। आ, सर पहले कहा जा कहा रहा था कि सरकार उनचास फीसदी या कम से कम छब्बीस फीसदी हिस्सेदारी भी रखेगी, लेकिन इससे इससे ज़्यादा भी हिस्सेदारी दी जा सकती है। Central Bank of India, Indian Overseas Bank को पहले से ही निजीकरण के लिए शॉर्टलिस्ट करके रखा हुआ है।
मैं कहूँ
नीति आयोग ने दो साल पहले, तीन साल पहले इसकी आ, इसकी सिफारिश कर दी थी। आईडीबीआई बैंक को बेचने की प्रक्रिया जुलाई में शुरू की जानी है, क्योंकि एलआईसी को उससे बाहर निकलना है, उसमें 45 परसेंट स्टेक बेचने की प्रक्रिया शुरू की जानी। तो बैंकिंग क्षेत्र में इन गतिविधियों के बीच में सरकार अधिकृत रूप से इस पर अभी नहीं कह रही है, कुछ पर सूत्रों के हवाले से दिखाई दे रहा है कि बैंकिंग निजीकरण को लेकर एक बार नए सिरे से फिर कोशिश शुरू हो रही है। कितना मजबूती से प्रस्ताव आगे बढ़ पाएगा, क्या सरकार सहमत कर पाएगी यूनियंस को, बाकी स्टेक होल्डर्स को, rbi को, रेगुलेटर्स को कि इसका पूरी तरह निजीकरण किया जाए, देखना होगा। पर यह महत्वपूर्ण खबर है और इस पर, इसके घटनाक्रम पर Money Central में हमारी लगातार नजर बनी रहेगी।
बिल्कुल। अगली खबर, बढ़ते व्यापार घाटे को देखते हुए सरकार ने आयात पर निगरानी शुरू कर दी है। उन गैर जरूरी वस्तुओं के आयात पर ज़्यादा निगरानी रखी जा रही है जिनकी वजह से व्यापार घाटे में ज़्यादा बढ़ोतरी हुई है। आपको बता दें कि मई के दौरान देश का व्यापार घाटा 24 अरब डॉलर के रिकॉर्ड स्तर पर पहुँच गया था। इंपोर्ट में हो रही बढ़ोतरी की वजह से व्यापार घाटे में इजाफा हुआ। जरूरत पूरा करने के लिए महंगे क्रूड ऑयल को खरीदना सरकार की मजबूरी है, लेकिन मई के दौरान गोल्ड के इंपोर्ट में भी जोरदार बढ़ोतरी देखने को मिली है और इसी तरीके के गैर जरूरी वस्तुओं के आयात को सरकार अब हतोत्साहित करेगी, ऐसा माना जा रहा है। कम से कम उस पर नज़र तो, निगरानी तो रखेगी। सर, ये कौन सी ऐसा, कौन सा ऐसा दबाव है, कौन सी ऐसी चिंता है जो सरकार को सता रही है?
अगर आप पूरे इंपोर्ट बास्केट को गौर से देखें, हम लोग इस पर जब भी ट्रेड डेटा आता तब चर्चा करते रहे। इंपोर्ट बास्केट में एक हिस्सा ऐसा है जिसको सरकार जिसमें कुछ भी बदल नहीं सकती, जिसमें कच्चा तेल है, कोयला है और ज़रूरी आयात हैं जिन्हें बदलने की सीम की सुविधा सरकार के पास नहीं है। तो कोशिश ये की जा रही है कि इंपोर्ट के जो नॉन फ्यूल इंपोर्ट का हिस्सा है उसे देखा जाए। ऐसा इसलिए किया जा रहा है, रुपया जब आज हम आ, आ, चर्चा कर रहे हैं तो रुपया फिर अपनी नई नई नए रिकॉर्ड लो पर पहुंच चुका है।
नए रिकॉर्ड लो पर है,
हमने कल भी इस पर चर्चा की थी। सरकार को रुपए के सम, को संभालने का और गिरते रुपए को संभालने का कोई साधन और रास्ता नहीं दिखाई दे रहा है। और जितना व्यापार घाटा बढ़ता जाएगा, करंट अकाउंट डेफिसिट जितना बढ़ता जाएगा, रिकॉर्ड करंट अकाउंट डेफिसिट है भारत में, उतना ही रुपया भी कमजोर होगा और आयात भी महंगा होता जाएगा। तो कोशिश यह है, जैसे गोल्ड का इंपोर्ट देखिए कि गोल्ड का इंपोर्ट मई आ, आ, इस मई में करीब करीब नौ गुना बढ़ गया पिछले साल की तुलना में। आ, सिल्वर का इंपोर्ट का इंपोर्ट भी बहुत तेज़ी से बढ़ा है। तो जो हिस्सा फ्यूल से अलग है या ईंधन से अलग है, जिसमें गोल्ड है, सिल्वर है, कई सारे इलेक्ट्रॉनिक्स हैं, कंज्यूमर आइटम्स हैं, इनके आयात पर सरकार करीब से नज़र रख रही है। अभी स्पष्ट रूप से ये नहीं कहा गया सरकार की तरफ से कि इंपोर्ट रिस्ट्रिक्शन लगाए जाएंगे, ये नहीं कहा गया है कि इनके इंपोर्ट को रोका जाएगा, लेकिन पुराना इतिहास से बताता है कि अगर विदेशी मुद्रा भंडार में में, में गिरावट को रोकना है तो इंपोर्ट पर प्रतिबंध लगाए जा सकते हैं।
लगाने पर
प्रतिबंध लगाने का मतलब है कस्टम ड्यूटीज़ बढ़ा दी जाएं जिससे कि उनका इंपोर्ट महंगा हो जाए या हतोत्साहित हो जाए। और india का जो करंट अकाउंट बैलेंस है, जो जो डेफिसिट है, वो पिछले साल 1.2 परसेंट था एफ वाई ट्वेंटी टू में, जो अब इस साल 3.1 परसेंट होने का आकलन है। और यही वो वजह है जिससे कि करंट अकाउंट खाता जो है, चालू खाते का घाटा, वो देश में विदेशी मुद्रा की आवक और निकासी का अंतर बताता है, जिसमें हर स्रोतों से आने वाली विदेशी मुद्रा है, चाहे वो विदेश बाजार में आ रही हो या एफडीआई के तौर पर आ रही हो या एक्सपोर्टर ला रहे हो या सर्विसेज इंपोर्ट से एक्सपोर्ट से आ रही हो।
आकलन है, अंतर होता था,
ये बड़ी चुनौती है। यहाँ से क्या सरकार आने वाले समय में कुछ चीज़ों के चीज़ों का के आयात को महंगा करेगी, ये भी दोहरा दुधारी तलवार है। आप जितना ही कस्टम ड्यूटी बढ़ाएंगे और आयात महंगा करेंगे, महंगाई पर उतना ही ज़्यादा असर भी दिखाई देगा।
ज़्यादा बिल्कुल। और ये वाकई एक ऐसी चिंता है जिसके कई मुख हैं। एक तरफ रुपया कमज़ोर हो रहा है, दूसरी तरफ विदेशी निवेशक जा रहे हैं, तीसरी तरफ करंट अकाउंट डेफिसिट बढ़ रहा है और सरकार किसी एक को साध कर सबको साधना चाहती है। और आज जब हम बात कर रहे हैं तो रुपए ने अठहत्तर रुपये अठहत्तर पैसे का ही नया निचला स्तर छू लिया। एक डॉलर की कीमत अठहत्तर रुपये अठहत्तर पैसे हो गई है। देश में Credit Card के जरिए खर्च का चलन लगातार बढ़ रहा है। रिजर्व बैंक के आंकड़ों के मुताबिक मई के दौरान देश भर में Credit Card के जरिए लोगों ने एक दशमलव एक चार लाख करोड़ रुपए खर्च किए हैं, जो अब तक का सबसे ऊंचा स्तर है। मई 2021 के मुकाबले अगर आप देखें तो ये 118 फीसद ज़्यादा, यानी 100 गुना से ज़्यादा खर्च इस मई में लोगों ने कर लिया। मई 2022 के दौरान देश में 17 लाख नए Credit Card भी जारी हुए। खैर, नए Credit Card से बहुत ज़्यादा उत्साहित होने की ज़रूरत इसलिए नहीं है क्योंकि उसमें हो सकता है जिसके पास पहले से दो हैं उसको और दो दे दिए गए हों। लेकिन सर, जो शॉपिंग का आंकड़ा है, एक लाख करोड़ से ज्यादा की शॉपिंग, ये क्या बताता है? ये इकोनॉमी की कौन सी तस्वीर दिखाता है?
दो चीज़ें हैं इसमें। हम इसे एक अगर इस नज़रिए से देखने की कोशिश करें कि भारत में कंज्यूमर स्पेंडिंग बढ़ रही है Credit Card के जरिए, हालांकि credit card total spending space का india के टोटल रिटेल मार्केट का छोटा सा हिस्सा है और उसमें भी बैंक खाता धारकों का भी एक बहुत छोटा हिस्सा Credit Card अफोर्ड करता है या रखता है। लेकिन इस आंकड़े से दो संकेत मिलते हैं और अगर व्यापक मैक्रो इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव में देखा जाए तो इसका एक कुछ दूसरा इंटरप्रिटेशन होता है और अगर आप एक दूसरे नज़रिए से देखें तो आपको ये आप ये कह सकते हैं कि इकोनॉमी में जो रिकवरी के संकेत दिखाई दे रहे हैं उसके कारण लोगों ने स्पेंडिंग शुरू की है, लोगों ने खरीदारी शुरू की है, बाजार में खरीद निकलना शुरू हुई है, कंज्यूमर स्पेंडिंग दिखना शुरू हुई। अगर ऐसा हुआ है तो हमें जून और जुलाई के आंकड़ों में, में उन चीज़ों की, की मांग में, डिमांड में या उन पर टैक्स कलेक्शन के सेकेंडरी आंकड़ों से इस बात को प्रमाणित करना पड़ेगा कि क्या वास्तव में भारत में ई कॉमर्स से पिछले दो तीन महीनों में सेल्स बहुत ज़्यादा बढ़ी हैं, लोगों ने बहुत ज़्यादा कपड़े, इलेक्ट्रॉनिक्स, गुड्स या बाकी चीज़ें खरीदी हैं, एक ये पहलू हो सकता है।
करना
तो प्रत्यक्ष रूप से ये खबर अच्छी लगती है क्योंकि कंज्यूमर स्पेंडिंग बढ़ रही है, पर मैं इसका एक दूसरा पहलू समझना भी जरूरी है साथ में, क्योंकि हमेशा इकोनॉमी में, में एक दूसरा हिस्सा भी होता है जो समझना जरूरी है। Credit Card की फिनांसिंग आमतौर पर एक किस्म की क्रेडिट फिनांसिंग है। ब्याज दरों में बढ़ने की परिस्थिति में, इनकम में कमी की की स्थिति में, महंगाई में बढ़ोतरी की परिस्थिति में ये खरीदारी क्या वास्तव में डोमेस्टिक डेट की बढ़ोतरी नहीं है, या लोग चूंकि खरीदना चाह रहे हैं और वो खरीद रहे हैं तो उन्होंने Credit Card का इस्तेमाल करना शुरू किया और Credit Card के बिल्स आ, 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 का बर्डन और डोमेस्टिक डेट बढ़ने का खतरा तो नहीं है। ये दोनों चीज़ें हमें मई के एक आंकड़े से समझ में नहीं आ सकती।
नहीं आता,
हमें कम से कम तीन या चार महीने तक Credit Card की स्पेंडिंग का एक ट्रेंड समझना होगा, लेकिन दोनों ट्रेंड एक दूसरे के कंट्राडिक्टरी हैं। अगर ये कहा जा रहा है कि महंगाई के कारण डिमांड गिर रही है, अगर सारी कंपनियां कह रही हैं कि डिमांड में स्लो डाउन है, कीमतें बढ़ रही हैं, तो ये स्पेंडिंग का डेटा उसको, उसको सपो, उसको सपोर्ट नहीं करता।
सपोर्ट नहीं करता। बिल्कुल। अब आपके लिए एक अच्छी खबर, अच्छी खबर ये है कि आप बैंकों में अगर एफडी कराते हैं तो उस पर ब्याज दरें बढ़ रही हैं। और हमेशा ये कहा जाता है कि एफडी महंगाई को मात नहीं देती है, लेकिन देवेंद्र शर्मा की ये स्पेशल रिपोर्ट बताती है कि आने वाले दिनों में शायद ऐसा होगा कि आपके एफडी के रिटर्न महंगाई को भी मात देंगे।
कोरोना संकट से पहले अगर कोई कहता कि बैंकों की सावधि जमा यानी एफडी का रिटर्न महंगाई को मात दे सकता है तो ये महज सपना ही था। लेकिन कोरोना महामारी की मार, रूस यूक्रेन युद्ध की वजह से ये सपना अब साकार हो रहा है। रिकॉर्ड तोड़ महंगाई को काबू करने के लिए rbi अपनी नीतिगत ब्याज दर रेपो में दो किश्तों में शून्य दशमलव नौ शून्य फीसद की वृद्धि कर चुका है। रेपो दर अभी चार दशमलव नौ शून्य फीसद पर है। तमाम आर्थिक विशेषज्ञ मान रहे हैं कि केंद्रीय बैंक अभी इसमें और वृद्धि करेगा। इसमें अगले वित्त वर्ष तक repo rate पाँच दशमलव सात पाँच फीसद से छह दशमलव दो पाँच फीसद के दायरे में पहुंच जाएगी।
ब्याज दरों में वृद्धि के संकेत बॉन्ड यील्ड में साफ-साफ दिख रहे हैं। बॉन्ड यील्ड वो दर है जिस पर केंद्र और राज्य सरकारें पूंजी बाजार से कर्ज उठाती हैं। भारत में अभी 10 साल की बॉन्ड यील्ड सात दशमलव पाँच फीसद के आसपास है, जो मार्च 2019 के बाद के ऊपरी स्तर पर है। ऐसे में तय है कि सभी तरह के कर्ज और महंगे होंगे और आने वाले दिनों में कर्ज की बढ़ी हुई ईएमआई देने के लिए आप तैयार रहें। इस दरमियान राहत भरी खबर यह है कि एफडी में निवेश करने वालों के अच्छे दिन आने वाले हैं। rbi की रेपो दर में वृद्धि के बाद तमाम बैंकों ने एफडी पर ब्याज बढ़ाना शुरू कर दिया है। विभिन्न बैंकों के एफडी की ब्याज दरें बढ़कर पाँच दशमलव सात पाँच से छह दशमलव पाँच शून्य फीसद के दायरे में पहुंच गई हैं, जो repo rate की तुलना में एक दशमलव छह फीसद तक ज्यादा है। एफडी के रिटर्न का यह स्तर पिछले करीब चार साल का सबसे ऊंचा है। अगर आर्थिक विशेषज्ञों के अनुमानों के अनुरूप rbi repo rate को बढ़ाकर पाँच दशमलव सात पाँच से छह दशमलव दो पाँच फीसद के दायरे में ले आता है तो एफडी की ब्याज दरें आठ फीसद पर पहुंचना तय है, जो पिछले सात साल में सबसे ज्यादा होगा। पिछले आंकड़ों पर गौर करें तो repo rate की तुलना में एफडी की ब्याज दरें सवा से पौने दो फीसद तक ऊपर होती हैं। rbi के आंकड़ों के अनुसार बैंकों की एफडी पर अक्टूबर 2015 में औसत रिटर्न आठ फीसद के स्तर पर था। इस तरह तमाम आंकड़े तस्दीक कर रहे हैं कि ब्याज दरों में वृद्धि का सिलसिला जारी रहेगा। इसी वजह से निवेशक एफडी में लंबी अवधि का निवेश करने से कतरा रहे हैं। निवेशकों की इस शंका को दूर करने के लिए निजी क्षेत्र के यस बैंक ने फ्लोटिंग एफडी के रूप में एक नई स्कीम शुरू की है। इस योजना में बैंक डेढ़ से तीन साल तक की एफडी पर साढ़े छह फीसद ब्याज दे रहा है। ये ब्याज दर repo rate में एक दशमलव छह फीसद जोड़कर तय की गई है। रेपो से जुड़ी फ्लोटिंग रेट की एफडी होम और ऑटो लोन की तरह काम करेगी। अगर रेपो दर बढ़ेगी तो एफडी का रिटर्न बढ़ जाएगा। इसके लिए निवेशक को कोई कागजी कार्रवाई नहीं करनी होगी। अगर repo rate में कमी होती है तो एफडी का रिटर्न स्वतः ही घट जाएगा। अगर अनुमानों के अनुरूप rbi की रेपो दर छह दशमलव दो पाँच फीसद के स्तर पर पहुंचती है तो यस बैंक की डेढ़ से तीन साल की एफडी पर ब्याज सात दशमलव आठ पाँच फीसद हो जाएगा। ज्यादातर बैंक वरिष्ठ नागरिकों को आधा फीसद ज्यादा ब्याज दे रहे हैं। ऐसे में वो दिन अब दूर नहीं जब Bank FD पर ब्याज आठ फीसद से ऊपर देखने को मिलेगा, जो महंगाई को मात देने में कारगर साबित होगा। Money9 के लिए देवेंद्र शर्मा।
सर, एफडी पर सुधरते रिटर्न, ये मुझे लगता है कि लंबे समय बाद और कम से कम उन लोगों के जिनकी हमेशा ये शिकायत रहती थी कि हम कर्ज तो लेते नहीं हैं, लेकिन जैसे जैसे कर्ज सस्ता किया जाता है हम पर चोट पहुंचती है, उनके लिए राहत की खबर है।
हाँ, ये लंबे समय के बाद और भारत के, भारत में काफ़ी एक बड़े अरसे के बाद हम बैंक डिपॉजिट पर जमा दर में बढ़ोतरी ही नहीं देख रहे हैं, बल्कि बैंकों के बीच अब इस पर प्रतिस्पर्धा देख रहे हैं।
भारत की बैंकिंग हमेशा से डिपॉजिटर्स की बैंकिंग है, क्रेडिट लेने वालों की संख्या बैंकों में जमा रखने वालों की संख्या से बहुत कम है। और अब जो परिस्थिति बन रही है उसमें तीन चार बड़े एलिमेंट एक साथ आए सामने हैं, जिसमें ब्याज दर में बढ़ोतरी हो रही है, बॉन्ड यील्ड में बढ़ोतरी हो रही है, जिसे विस्तार से इस इस पूरी पूरी पैकेज में आपको समझाया गया है।
रिपोर्ट में बताए।
तो यदि आप बैंक में पैसा रखना चाहते हैं तो आपके लिए अच्छा मौका है कि अगर आप कोई बड़ा रिस्क नहीं ले जाना चाहते, स्टॉक मार्केट में उतार चढ़ाव है, अभी स्टॉक मार्केट में कोई बड़ा तेजी का ट्रिगर नहीं दिख रहा है, गोल्ड जो कि संकट के समय चमकता था वो भी शायद नहीं चमक रहा है, ऐसी सिचुएशन में पहली बार हम इस ये देख रहे हैं काफ़ी लंबे समय के बाद जब महँगाई की दर के करीब पहुंच सकती है भारत में एफडी की या fixed deposit की दर। तो अगर आप निवेशक हैं या आप बैंक में पैसा रखते हैं तो कोशिश करें कि लंबी अवधि के बजाय छोटी अवधि की एफडी में पैसा रखें, क्योंकि दरों में तेजी से बदलाव होने की संभावना है।
छोटे
और अब चूंकि रिजर्व बैंक ने ब्याज दरों में बढ़ोतरी की ट्रेजेक्टरी लगभग स्पष्ट कर दी है, उसने स्पष्ट कर दिया है कि छः साढ़े छः फीसदी के आसपास repo rate होगी अगले साल के वित्त वर्ष के अंत तक। बॉन्ड यील्ड का भी एक का, का भी की भी एक गति हमें सामने दिखाई देने लगी है। तो अब आप अपने बैंक डिपॉजिट पर निवेश को या बैंक डिपॉजिट को थोड़े बेहतर ढंग से प्लान कर सकते हैं। आपके पास कम से कम एक साल का तो पर्सपेक्टिव शुभम उपलब्ध है ही कि एक साल तक बैंक डिपॉजिट पर अधिकतम आपको कितना रिटर्न मिलेगा।
उपलब्ध हैं। बिल्कुल, यानी कि आप अपनी पोर्टफोलियो की रिस्ट्रक्चरिंग में डेट के हिस्से में एफडी को जगह दे सकते हैं। Pakistan को IMF की तरफ से राहत पैकेज मिलने की उम्मीद बढ़ गई है। वहां के प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ ने कहा है कि उन्हें दो अरब डॉलर का राहत पैकेज मिल सकता है। राहत पैकेज लेने के लिए Pakistan ने IMF की सभी शर्तों को मान लिया है, जिसके बाद उसे राहत पैकेज मिलने के आसार तो हैं, लेकिन इसके लिए IMF ने Pakistan पर नई शर्तें भी लगा दी हैं। सर, क्या शर्तें लगाई हैं, कितना मुश्किल होगा इनको मानना?
अब हम लोगों ने कल Pakistan के के IMF पैकेज पर चर्चा की थी। आज Pakistan के वित्त मंत्री की तरफ से और वहाँ की सरकार की तरफ से अधिकृत रूप से बताया गया कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने IMF ने पैकेज के लिए शर्तों का के दो चरणों का पुलिंदा एक साथ, जिसको कि सेवेंथ और एर्थ सेट कहते हैं, जो जिसे MEFP बोला जाता है, उसका हिस्सा आ, Pakistan को दे दिया है। इन पैमानों के आधार पर Pakistan को अपनी बजट और अपनी अर्थव्यवस्था की समीक्षा करनी होगी। ये समीक्षा अगले तीन दिन में या चार दिन में कंप्लीट होगी और तीन दिन बाद ये सारी रिपोर्ट लेकर Pakistan की सरकार IMF के पास जाएगी। और शायद यही वजह है कि Pakistan के प्रधानमंत्री ने उम्मीद जाहिर की है कि उन्हें Pakistan IMF से Bailout मिल जाएगा। ये दोनों शर्तें एक साथ लागू करने का मतलब है कि Pakistan में वैसे भी टैक्स दरें बढ़ाई गई हैं। शर्त का एक बड़ा हिस्सा था कि Pakistan में petrol diesel की कीमतें बढ़ाई जाएँ, वो लागू हो गया। शर्त का एक बड़ा हिस्सा था कि Pakistan में टैक्स बढ़ाया जाए, वो भी लागू हो गया। मध्य मिडिल क्लास पर जो टैक्स की दरें थी, उसमें जो रियायतें थी, उन्हें भी ख़त्म किया गया। अब जो अगली किश्त है, वो अगली किश्त के हिसाब से Pakistan को अपनी अर्थव्यवस्था के खासतौर से बजट में और फिस्कल ढांचे में कुछ और बड़े सख्त कदम उठाने होंगे, ताकि IMF इस बात के लिए आश्वस्त हो सके कि जो सहायता मिल रही है IMF को, वो वो सही जगह पहुंचेगी और Pakistan की अर्थव्यवस्था में कोई सुधार बड़ा दिखाई देगा। Pakistan से करीब 1.9 बिलियन डॉलर के आसपास की मदद की की उम्मीद है Pakistan को आई, को IMF से, जो शायद दो किस्तों में आएगी। पहली आएगी 900 मिलियन डॉलर की से और दूसरी आएगी 1 बिलियन डॉलर की। तो संकेत ये मिल रहे हैं कि अगर Pakistan ने ये सारी चीज़ें प्रस्तुत कर दिया IMF के सामने तो शायद इस हफ्ते तक कम से कम एक किश्त का फैसला Pakistan के पक्ष में आ जाए।
Pakistan. और बिल्कुल, और ये किश्त बिल्कुल डूबते Pakistan के लिए सहारा होगा, बड़ा सहारा होगा। आज के Money Central में फिलहाल इतना ही। सर बहुत शुक्रिया आपका जुड़ने के लिए, तमाम खबरों पर टिप्पणी के लिए। आप लोगों का भी शुक्रिया। कल फिर आपसे मुलाकात होगी शाम को सात बजे प्रमुख खबरों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।
ही का तमाम ये कंबो दीवार है, कैसा ही रंगो रूप है पैसा ही माल है।